आपको पता है देश का सरोच नागरिक पुरसकार भारत रत्न आखिर किस दातुरा बना होता है आईए आपको बता देते हैं भारत सरकार ने बिहार के पूरो मुख्यमंतरी करपूरी ठाकूर को मरनोतरांत भारत रत्न से सन्मानित करने का एलान किया है बिहार के समस्ती पूर में जन्मे कारपूरी ठाकूर को दो बार राज्य के मुख्यमंतरी रहे थी साल 1988 में उनका निदन हो गया था क्या आपको पता है देश का सरोच नागरिक पुरसकार भारत रत्न आखिर किस दातु का बना होता है इसे कौन और कहा बनाते है आए इसके ब भारत रत्न साहित कला राजनिती समाज स्वास से लेकर अलग-अलग छेत्रों में उत्कुरूष्ट कारे करने वाले शक्खियंत को दिया जाता है सुचना एव प्रसारन मंत्राले की वेबसाइट पर दी गई जानकारी के मुथाबिक प्रत्यक वर्ष अधिक्तम तीन लोगों को भारत रत्न से सन्मानित किया जा सकता है जानकारी नहीं की हर साल पुरसकार दिया ही जाए भारत रत्न से सन्मानित शक्ष को राश्वपती द्वारा हस्तान तरी एक सर्टिफिकेट और पदत प्रदान किया जाता है कोई धनराशी नहीं दी जाती है भारत रत्न को दिया जाने वाला मेडल पिंपल के पत्ते जैसा दिखता है जो सुद्ध तामवे का होता है इसकी लंबाई 5.8 cm लंबा चोड़ाई 4.7 cm और मोताई 3.1 mm होती है पत्ते पर प्लेटीनम का चमकता सूर्य बना हुआ होता है इसका किनारा भी प्लेटीनम का ही होता है भारत रतन के दूसरे हिस्से यानि नीचे की तरफ चांदी से हिंदी से में भारत रतन लिखा होता है जबकि पीछे की तरफ अशोक रतन स्थंब अशोक स्थंब के नीचे हिंदी में सक्ते में उजयते लिखा होता है सुचना एव प्रसारन मंत्राले के मुताबिक भारत रतन कोलकता टक साल तयार करता है बहुत अनुबवी कारीगिर महिनों की मेहनत के बाद मेडल तयार करते है भार भारत रतन से जुड़ी लंबी शिल्प परंपरा है और लड़ाई की दुनिया में एक अलग जगह बनाई है डिजाइन में महत उत्कुरुष्टता के लिए टक साल में अनुभूवी शिल्पकारों को ही ये काम दिया जाता है साल 1757 में स्तापिक कोलकता टक साल शुरू से ह भारत रतन का निर्मान करतार आ रहा है यहीं पद्मविभूशन पद्मभूशन पद्मस्री परमवीर चक्र और तमाम नागरिक सैन्य सेल खेल पुलिस मेडल भी तयार होते हैं भारत रतन से जुड़े एक और महत्वपुर्ण बात है इस पुरसकार को पाने वाला शक्स अ प्रिक्र जरूर कर सकता है